नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Tushar Tyagi और आज हम बात करेंगे ठेकेदारी कैसे शुरू करें या ठेकेदारी का लाइसेंस ए क्लास का कैसे लें। दोस्तों, ठेकेदारी शुरू करने के लिए हमें सबसे पहले ठेकेदारी के लाइसेंस की आवश्यकता होती है। उसके बाद में हमें किसी भी विभाग में, जिस विभाग में हमें काम करना है उस विभाग में अपना रजिस्ट्रेशन कराना होता है और उसके बाद हम ई टेंडरिंग में भाग ले सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम तीन चीजों के बारे में बात करेंगे। पहला, हम ठेकेदारी का लाइसेंस कैसे बनवाएं। दूसरा, किसी विभाग में रजिस्ट्रेशन कैसे कराएं। तीसरा, कौन-कौन से विभाग शुरुआत में काम करने के लिए अच्छे हैं, सीखने के लिए अच्छे हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम आते हैं ठेकेदारी का लाइसेंस कैसे बनवाएं। दोस्तों, ठेकेदारी का लाइसेंस बनवाने के लिए हमें सबसे पहले एक Firm की आवश्यकता होती है, एक लीगल एंटिटी की आवश्यकता होती है। तो लीगल एंटिटी मतलब public limited company, private limited company, partnership firm, proprietorship firm, one person company, इनमें से किसी का भी आप रजिस्ट्रेशन करा लें, कोई भी वकील आपका रजिस्ट्रेशन करा देगा और उसका Incorporation Certificate लगेगा। दूसरी चीज, हैसियत प्रमाण पत्र, मतलब आपका Status Certificate. दोस्तों, आप कोई भी काम लेते हैं उससे पहले सरकार ये सुनिश्चित करती है कि आपका स्टेटस क्या है, आपकी हैसियत क्या है, क्या आप उस काम को कर सकते हैं, करने लायक हैं या नहीं है। तो दोस्तों, 40-50 लाख रुपए का हैसियत प्रमाण पत्र काफी होता है। 40-50 लाख रुपए की अगर आपके नाम पे कोई प्रॉपर्टी है 40-50 लाख रुपए की वैल्यूएशन की, तो आप उसमें लगवा के डीएम कार्यालय से हैसियत प्रमाण पत्र बनता है, या फिर आप किसी भी वकील से बात कर लें, वो आपका हैसियत प्रमाण पत्र बनवा देगा। यदि आपके नाम पे कोई संपत्ति नहीं है आपके, तो आप अपने माता पिता, पेरेंट्स जिनके नाम पे संपत्ति हो उनके नाम पे हैसियत प्रमाण पत्र बनवा लें और अपनी कंपनी में या Firm में उन्हें पार्टनर कर लें, आपका काम चल जाएगा। तीसरी चीज, चरित्र प्रमाण पत्र। दोस्तों, चरित्र प्रमाण पत्र भी कोई भी वकील आपका बनवा देगा, ये पुलिस वेरिफिकेशन होके बन जाता है, इसका भी कोई इतना बड़ा इशू नहीं है, 10 से 15 दिन का प्रोसेस है चरित्र प्रमाण पत्र और हैसियत प्रमाण पत्र का, दोनों का मैक्सिमम। तीसरी चीज आती है दोस्तों आपका Experience Certificate. Experience certificate में दोस्तों आप किसी भी ठेकेदार से, किसी भी कंपनी के ठेकेदार से उसके Letter हेड पे लिखवा करके ला सकते हैं कि इन्होंने मेरे यहाँ 1 साल या 2 साल काम किया है और इनका काम संतोषजनक है। वो ये लिख देंगे और अपना साइन करके अपनी कंपनी की मोहर मार के आपको दे देंगे, वो आपका हो जाएगा। या आपने कहीं और काम किया हो, किसी ठेकेदार के नीचे काम किया हो या नहीं भी किया हो तो बना देता है कोई भी। चौथी चीज दोस्तों आती है आपकी कंपनी के नाम का लेटर हेड। फिर आती है दोस्तों GST Number. GST Number भी आपको कोई वकील प्रोवाइड करा देगा। आपकी कंपनी की मोहर, कंपनी के नाम की, और आपका एक Affidavit. वो Affidavit लगता है कि मेरा कोई भी रिश्तेदार रक्त संबंधी उक्त विभाग में जिसमें आप अपना रजिस्ट्रेशन करा रहे हो उसमें कार्यरत नहीं है, उससे संबंध नहीं रखता है, कोई भी मेरा रिश्तेदार ब्लड रिलेशन में नहीं है इस विभाग में। फिर दोस्तों आपको ये सब चीजें लेकर के एक विभाग होता है आपके यहाँ पे जिला पंचायत, जिला परिषद भी बोल देते हैं, जिला पंचायत भी बोल देते हैं। यूपी में यदि जिला पंचायत में आप जाते हैं, जाकर के ये सभी डॉक्यूमेंट्स जमा कराएँ और वहाँ पे ए क्लास का सर्टिफिकेट, ए क्लास का सर्टिफिकेट आसानी से बन जाता है। आप बाबू से बात करें, पाँच से दस हजार रुपए उसकी एक्चुअल कॉस्ट होती है, एक्चुअल उसकी जो फी होती है लाइसेंस की, ए क्लास लाइसेंस की, वो पाँच से दस हजार रुपए होती है, मैक्सिमम पंद्रह हजार रुपए होती है। ये डिस्ट्रिक्ट टू डिस्ट्रिक्ट डिपेंड करता है। जिला पंचायतों के पास में अपनी बोर्ड में अपना लाइसेंस फी डिसाइड करने की अथॉरिटी होती है, तो सभी जिला पंचायतों की अलग-अलग होती है। तो दोस्तों वहाँ पे आप जाएँ, निर्माण अनुभाग में जाकर के क्लर्क से बात करें, रजिस्ट्रेशन की जो क्लर्क देखता होगा वो क्लर्क आपका रजिस्ट्रेशन आप करा देगा, वो आपके लिए लाइसेंस बना देगा। लाइसेंस का प्रोसेस एक से दो दिन का है, या तो सेम डे वो आपको लाइसेंस बना के दे देगा या फिर उससे अगले दिन वो आपको ए क्लास का लाइसेंस बना करके दे देगा। तो दोस्तों ये कोई इतना बड़ा इशू नहीं है कि डी क्लास का ही आपका लाइसेंस बनेगा, आपका लाइसेंस ए क्लास का जिला पंचायत से आसानी से बन जाता है और वो सभी विभागों में फिर काम करता है। तीसरी चीज पे आते हैं दोस्तों रजिस्ट्रेशन पे। तो रजिस्ट्रेशन पे भी हम बात कर लेते हैं जिला पंचायत में ही। यदि आप जिला पंचायत में या किसी भी विभाग में जाते हैं तो उनके यहाँ रजिस्ट्रेशन कराने के लिए वही डॉक्यूमेंट जो आपने लाइसेंस में लगाए हैं वही सभी डॉक्यूमेंट लगते हैं। Digital Signature एक्स्ट्रा लगता है, वो आपको जब आप Firm रजिस्टर रजिस्ट्रेशन कराते हो तो उसी के साथ में आपका वकील आपको Digital Signature देता है, तो वो Digital Signature चाहिए होंगे और वो आपका रजिस्टर आपका अपने विभाग में रजिस्ट्रेशन वो ही बाबू आपका करा देगा, जो बाबू निर्माण अनुभाग देखता होगा। तो दोस्तों उसके लिए आपको पचास हजार, एक लाख ये विभाग टू विभाग डिपेंड करता है। किसी विभाग में पचास हज़ार की एफडी लगती है, किसी विभाग में एक लाख की एफडी लगती है रजिस्ट्रेशन कराने के लिए। तो दोस्तों, रजिस्ट्रेशन कराने के बाद, रजिस्ट्रेशन के बाद में वो एक साल के लिए होती है। एक साल के लिए आप उस विभाग के नाम पे एफडी कराएँगे और वो बता देंगे किस नाम से एफडी करानी है और वो उनके पास में बंधक रखी रहेगी एफडी जब तक कि आपका रजिस्ट्रेशन है एक साल तक। एक साल बाद यदि आप उसे कंटिन्यू करना चाहते हैं तो आप कंटिन्यू कर सकते हैं और नहीं तो आपकी एफडी आपको वापस मिल जाएगी। दोस्तों, तीसरी बात, कौन कौन से विभाग अच्छे हैं काम करने के लिए? तो सबसे पहले तो शुरुआत में जब हम काम करते हैं तो हमें कम पैसों का काम और अपने एरिया में काम करना चाहिए। तो दोस्तों, उसके लिए ग्राम पंचायत, नगर पंचायत, क्षेत्र पंचायत, नगर पालिका परिषद, नगर निगम, जिला पंचायत, ये छह विभाग सबसे अच्छे हैं शुरुआत में काम करने के लिए। इनसे आप शुरू में कैसे कैसे काम किया जाता है, कैसे कैसे अधिकारियों से बात की जाती है, कहाँ पे कैसे काम डलते हैं, ई टेंडरिंग कैसे हो सकती है, ये सब चीजें आप यहाँ पे सीख सकते हैं आसानी से। तो दोस्तों, शुरुआत में आप ग्राम पंचायत में काम कर लें, जिला पंचायत में काम कर लें या नगर पंचायत में। जिला पंचायत में करेंगे तो ऐसा मानो कि जिला पंचायत आपके जिले जिले के अंदर के काम होंगे और काफी काम निकालती है। दस करोड़ से तीस करोड़ तक का, चालीस करोड़ तक का एक साल का जिला पंचायत का बजट होता है और ज्यादा बड़े काम नहीं होते, छोटे छोटे काम होते हैं। आप दस लाख का, पांच लाख का काम शुरू में करिए, खरंजे का भी कर सकते हैं आप। सबसे पहली प्रायोरिटी सीसी काम की रखी है, सीसी का काम होता है सीमेंटेड रोड जो होती है, कंक्रीट रोड। दूसरी आप लेपन का कार्य कर सकते हैं, कम पैसों का, छोटा कोई बजट का काम हो। आप नाला नाला निर्माण कर सकते हैं, ईंट खरंजा लगा सकते हैं। इन सब कामों को आप शुरुआत में कर सकते हैं। पांच दस लाख के, बीस लाख का मैक्सिमम काम पकड़िए और देखिए कि काम कैसे होता है। तो दोस्तों, बाकी का प्रोसेस हम बताएंगे अगली वीडियो में। आज के लिए नमस्कार।